तुम पानी जैसे बनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है, पत्थर जैसे ना बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, इस विचार के साथ शुरू करेंगे आज का अपना वीडियो। बहुत ही अच्छा विचार है। लिखा है, तुम पानी जैसे बनो जो खुद का रास्ता स्वयं बनाता है, पत्थर जैसे ना बनो जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है। देखिए, आज है 22 तारीख और 22 तारीख की मुख्य खबरों के बारे में बात होगी। देखिए, जैसे शिक्षकों व प्रधानाचार्य के सत्रह हजार पदों पर होगी भर्ती। पिछड़ा वर्ग आयोग ने बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों को किया तलब। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के लिए आर ओ आर ओ की जो 20 तारीख को जो है परीक्षा हुई थी उसकी आंसर की आ चुकी है। लिखा है, शिक्षक भर्ती घोषणा के तीसरे दिन भी नहीं आया शासनादेश। यूपी टीईटी 2020 के बारे में बात होगी। परिषदीय शिक्षकों के अंतर जिला तबादले 15 अक्टूबर तक, तो इसके बारे में बात होगी। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। देखते हैं पहली न्यूज़ हमारी क्या है। तो पहली न्यूज़ है, परिषदीय शिक्षकों के अंतर जिला तबादले 15 तक होंगे। देखिए, 15 अक्टूबर को जो है आपकी अंतर जनपदीय ट्रांसफर की लिस्ट जारी होगी, ठीक है। और आगे लिखा है, तबादले का लाभ लेने वाले शिक्षकों को जिले से कार्यमुक्त होकर नए जिले में 24 अक्टूबर को जो है कार्यभार ग्रहण करना पड़ेगा। नए जिले में ज्वाइनिंग के बाद ऑनलाइन प्रक्रिया से आवंटित स्कूल में 26 अक्टूबर तक कार्यभार ग्रहण करना होगा, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। देखिए, परिषदीय स्कूलों में चौवन हज़ार एक सौ बीस शिक्षकों के अंतर जनपदीय ट्रांसफर की मंजूरी सीएम योगी ने दे दी है, ठीक है। इसके मुताबिक जिला समिति लिखा है, अंतर जिला तबादले की मंजूरी दे दी है। बेसिक शिक्षा विभाग ने सोमवार को शासनादेश जारी किया। इसके मुताबिक जिला समिति 24 से 28 अक्टूबर तक दावे और आपत्तियों का निस्तारण करेगी। जिला समिति के निर्णय के बाद 29 से 30 सितंबर तक जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी की ओर से संबंधित शिक्षक का डाटा रीसेट करते हुए संशोधन के लिए उपलब्ध कराया जाएगा। शिक्षकों को 1 से 3 अक्टूबर तक अपने आवेदन फॉर्म में वांछित संशोधन करते हुए आवेदन पत्र पूर्ण करना होगा। जिला समिति के निर्णय के बाद अंतिम रूप से दाखिल किए गए आवेदन पत्रों को बीएसए द्वारा 4 से 5 अक्टूबर तक सत्यापित करते हुए लॉक किया जाएगा। एनआईसी की ओर से 11 से 12 अक्टूबर को यूजर एक्सेप्टेंस टेस्ट किया जाएगा और 15 तारीख को जो है जो लास्ट लिस्ट होगी ट्रांसफर की वो जारी कर दी जाएगी, ठीक है। तो ये था कि परिषदीय शिक्षकों के अंतर जिला तबादले 15 तक। अगली न्यूज़ है, पिछड़ा वर्ग आयोग ने बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों को किया तलब उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के लिए, ठीक है। न्यूज़ पढ़ लेते हैं फिर मैं आपको बताता हूँ। लिखा है, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में राष्ट्रीय अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग ने बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों को तलब किया।
इस भर्ती में ओबीसी अभ्यर्थियों ने पिछड़ा वर्ग को नियमानुसार आरक्षण का लाभ न मिलते हुए आरोप लगाते हुए आयोग ने याचिका दायर कर रखी है। आयोग ने विभाग की विभाग की अपर मुख्य सचिव रेणुका कुमार, विशेष सचिव और परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव को 24 सितंबर को दोपहर दो बजे उपस्थित होने के निर्देश दिए हैं। आयोग के उपाध्यक्ष लोकेश प्रजापति मामले की सुनवाई करेंगे। गौरतलब है कि नोटिस का जवाब न देने के लिखा है, गौरतलब है कि नोटिस का जवाब न देने पर आयोग के उपाध्यक्ष ने सात जुलाई को भर्ती पर रोक लगाने का आदेश दिया था। हालाँकि सीएम योगी आदित्यनाथ ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश के तहत शनिवार को उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में से शिक्षा मित्रों के पदों को छोड़कर इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर भर्ती प्रक्रिया एक हफ़्ते में पूरा करने का निर्देश दिया है। कल मैंने इस पर एक वीडियो बनाया था डिटेल से, अगर आपने उसको नहीं देखा है डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो ज़रूर देखिएगा। देखिए, जो पिछड़ा वर्ग आयोग है उन्हें उसने सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ सीटों पर जो है रोक लगाई हुई है, ना कि इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर। तो इस पॉइंट को जो है जानने के लिए वीडियो को जरूर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो पिछड़ा वर्ग आयोग ने बेसिक शिक्षा विभाग के अफसरों को किया तलब, और जो लेटर था अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग का जो है, जो लेटर था वो 18 सितंबर का था। ठीक है, और 19 सितंबर को जो है सीएम योगी ने कहा है कि जो है शिक्षक भर्ती होगी इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर। तो रोक जो है भर्ती पर नहीं लगी है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। अगला है शिक्षक भर्ती घोषणा के तीसरे दिन भी नहीं आया शासनादेश। लिखा है उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती में से इकतीस हजार छः सौ इकसठ पदों को भरे जाने की घोषणा के तीसरे दिन भी शासन की ओर से इन निर्देशों में कोई गाइडलाइन जारी नहीं हो सकी है। भर्ती प्रक्रिया किस प्रकार की जाएगी, इसकी जानकारी लेने के लिए बड़ी संख्या में अभ्यर्थी सोमवार को सचिव बेसिक शिक्षा परिषद कार्यालय पहुंचे। अभ्यर्थियों ने उप सचिव अनिल कुमार से मिलकर प्रक्रिया की बाबत जानकारी मांगी। शिक्षक भर्ती को लेकर राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने पहले से ही आरक्षण के मानकों को लेकर सचिव बेसिक शिक्षा परिषद को 24 सितंबर को तलब किया है। अभ्यर्थियों ने जब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भर्ती के बारे में उप सचिव से बात की तो उन्होंने कहा इसके बारे में उन्हें कोई जानकारी नहीं, शासन से अभी कोई भी आदेश नहीं आया है। एक तरफ जो है उप सचिव महोदय अनिल कुमार कहते हैं कि शासन की तरफ से कोई भी आदेश नहीं आया है, और हमारे शिक्षा महानिदेशक विजय किरण आनंद जी कहते हैं कि इकतीस हज़ार छः सौ इकसठ पदों पर जो भर्ती है वो एक सप्ताह में पूरी हो जाएगी। तो देखते हैं क्या होता है। वैसे आज शाम तक जो है लिस्ट आने की संभावना है, 22 सितंबर है तो आज लिस्ट आने की संभावना है, क्योंकि एक सप्ताह में अगर भर्ती करनी है तो आज आना ज़रूरी है, नहीं तो डिले होगा और योगी जी की जो बात है वो पूर्ण नहीं होगी। देखते हैं क्या होता है। बाकी आशा है आज जो है लिस्ट आ जानी चाहिए।
लिखा है, शिक्षकों व प्रधानाचार्य के सत्रह हज़ार पद भरे जाएँगे। और ये जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है यूपी टीईटी के लिए भेजा गया प्रस्ताव, तो इसको देख लेते हैं पहले शिक्षक भर्ती के लिए। लिखा है, छः महीने में भर्ती की मुख्यमंत्री की घोषणा के बाद उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने नई चयन प्रक्रिया को लेकर सक्रियता बढ़ गई है। प्रदेश के पैंतालीस सौ से अधिक सहायक अध्यापक सहायक सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों और प्रधानाचार्य के सत्रह हज़ार ग्यारह पदों पर भर्ती का विज्ञापन शासन की मंजूरी मिलने के बाद तुरंत जारी कर दिया जाएगा। चयन बोर्ड के अध्यक्ष वीरेश कुमार ने सोमवार शाम मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ बैठक में इन रिक्तियों का ब्यौरा प्रस्तुत किया। सबसे अधिक बारह हज़ार नौ सौ उनचास पदों पर प्रशिक्षित स्नातक टीजीटी का चयन होगा। प्रवक्ता व पीजीटी के छब्बीस सौ नौ पद पर छब्बीस सौ नौ पद पर जो है भर्ती होगी। संस्था प्रधान व प्रधानाचार्य के चौदह सौ तिरपन पदों पर टीजीटी पीजीटी के साथ ही विज्ञापन जारी होगा। चयन बोर्ड ने भर्ती की तैयारी पूरी कर ली है। ऑनलाइन आवेदन के लिए सॉफ्टवेयर बन चुका है। सिक्योरिटी ऑडिट भी हो चुकी है। अफसरों को इस भर्ती के लिए लग रहा है कि 10 लाख फॉर्म भरे जाएँगे। 10 लाख फॉर्म भरे भरे जाएँगे सत्रह हज़ार भर्ती के लिए। बहुत ही बड़ी बात है। देखते हैं क्या होता है। फॉर्म है, जल्दी आएगा। और यूपी टीईटी की बात कर लेते हैं। वैसे यूपी टीईटी भी जो है काफ़ी बड़ा एग्ज़ाम होता है, तो इसको जो है दिसंबर में होना है। लिखा है यूपी टीईटी के लिए भेजा गया प्रस्ताव, प्राथमिक स्कूलों में शिक्षक बनने की अर्हता परीक्षा यानी यूपी टीईटी 2020 दिसंबर में कराने की तैयारी है। दिसंबर में भैया कराने की तैयारी है, तो ये मत सोचिएगा कि टीईटी होगा नहीं। भले ही आपका अक्टूबर में विज्ञापन आए, अक्टूबर में सब कुछ जारी हो, ठीक है, लेकिन जो टीईटी है वो दिसंबर में होगी। दिसंबर में नहीं तो जनवरी में होगी, टीईटी तो होगी ही, ठीक है। लिखा है दिसंबर में कराने की तैयारी है। कोरोना संकट की वजह से यह परीक्षा कराने की तैयारियों में देरी हुई। पिछले दिनों परीक्षा संस्था ने इसका प्रस्ताव भेजा, लेकिन शासन की ओर से 26 सितंबर को जो सात परीक्षाओं के निर्देश जारी किए गए उसमें इसका जिक्र नहीं था। लिखा है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद का निर्देश है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ष में दो बार कराई जा सकती है। केंद्रीय सीईटी जो सीटेट है वो तो दो बार होता है, वहीं यूपीटीईटी में जो है काफ़ी अरसों से जो है एक ही बार परीक्षा हो रही है। पिछले साल 8 जनवरी 2020 को कराई गई थी, उसमें करीब 16 लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। इस बार कोरोना संक्रमण के कारण परीक्षा को लेकर असमंजस बना हुआ है। इधर बीएड की अन्य कई परीक्षाएँ होने से यूपीटीईटी की प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा दिसंबर में कराने की तैयारी है। इसमें आवेदकों की संख्या 10 लाख से अधिक होने की उम्मीद है, क्योंकि पिछले वर्ष सफल होने वाले की तादाद कम रही है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय का कहना है कि अब तक यूपीटीईटी में आर्थिक रूप से पिछड़े अभ्यर्थियों को दस फीसदी आरक्षण नहीं मिल रहा था, यह प्रावधान भी शामिल होगा। सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी का कहना है परीक्षा के लिए शासन के निर्देश का इंतजार है, जल्द ही स्थिति साफ होगी। तो 10 से 15 दिन में क्लियर हो जाएगा कि यूपी टीईटी कब होगी। यूपी टीईटी होगी जरूर, इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा।
देखिए, जो आर ओ आर ओ का एग्ज़ाम हुआ था बीस तारीख को, ठीक है, उसकी आंसर की जारी हो चुकी है, ठीक है। और आप जो है ये जो साइट दिया गया है U U P P S C dot U P dot nic dot in पर सत्ताईस सितंबर तक जो है उपलब्ध रहेगी, आप जो इसे देख सकते हैं। लिखा है, विसंगत के संबंध में प्रत्यावेदन प्राप्त की अंतिम तिथि 28 सितंबर 2020 है। उक्त तिथि व समय के पश्चात प्राप्त प्रत्यावेदन पर आयोग द्वारा कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। तो आर ओ आर ओ की आंसर की आ चुकी है, आप जो है मिला सकते हैं और मिला भी लिया होगा, लोगों को पता हो गया होगा कि आपके कितने अंक आ रहे हैं। लिखा है आठ आठ से बीएड की परीक्षा संभव है। बीएड अंतिम वर्ष की परीक्षाएं आठ अक्टूबर से शुरू हो सकती हैं। वहीं बीएड प्रथम वर्ष के छात्रों को प्रमोट करने पर जल्द फैसला लिया जा सकता है। उत्तर प्रदेश स्ववित्त पोषित कॉलेज एसोसिएशन के अध्यक्ष विनय त्रिवेदी व कोषाध्यक्ष डॉक्टर ब्रजेश भदौरिया ने सोमवार को सीएसजेएमयू के कुलपति प्रोफेसर नीलिमा गुप्ता से मुलाकात की। विनय त्रिवेदी ने बीएड छात्र छात्राओं की दिक्कत से अवगत कराया। कुलपति ने पदाधिकारियों को आश्वस्त किया है, जल्द इस पर फैसला लिया जाएगा। तो बीएड की जो परीक्षाएं होती हैं, सत्रीय परीक्षाएं, वो आठ अक्टूबर से प्रारंभ हो सकती हैं अंतिम वर्ष की, ठीक है। तो ये आज की थी न्यूज़, शायद आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you friend, धन्यवाद।